तो स्वागत है दोस्तों आप लोग अपने चैनल अपने पेस वेकेंसी वाला के साथ तो आज मैं एक नए वेकेंसी के साथ हूँ देखते हैं फटाफट से कि उस वेकेंसी का क्या नाम है कितने पोस्ट होने वाले हैं क्या क्रैटेरिया रहेगी examination form field करने के लिए form field करने के लिए कितने मतलगी उसका payment रहने वाला है क्या form का rate रहेगा सारे चीज़ गवार मैं इस वीडियो में चनकारी दूंगा क्या salary सिलिप रहेगी क्या salary मिलेगी सभी चीज़ गवार मैं मैं बताने वाला हूँ चलिए देखते है नेम और पोस्ट क्या है चन्डिकर्ट पुलिस रिकार्मेंट CHD Constable Executive IT Requirements 2024 Apply Online for 144 पोस्ट सब चीज एक ही लाइन में यहाँ पर दिख दिया हुए 144 पोस्ट है 144 चन्डिकर्ट पुलिस Constable Executive IT Requirements चन्डिकर्ट पुलिस में Constable Executive का पोस्ट है चलिए फटा-फट से देखते हैं क्या क्रिटेरिया होने वाला है अब आते हैं पहले हम लोग Important Dates की और Application Begin 21-2024 का Application इसका Begin हुआ था इसका Last Date है 13-2-2024 यानि कि अभी से आप 15 दिन मान लिजिए Latest 15 दिन 15-3-2024 को इसका Last Date है Pay Examination Fee मतला की Payment Done करने का Date है 13-2-2024 यानि जब कि 15 दिन है Start हो चुका है तो 15 दिनों के लिए हम लोग को वेट नहीं करना है हम लोग फटा-फट से Form डाल लेना है Chandy Head Police की Requirement है मैं Link इसका Description में डाल देता हूँ Admit Card का यहां पर Exam Date दे रहा है 13 March को एक्जाम यह ले रहा है 13 February का 3 March लग भग 20-25 दिन बाद यह एक्जाम ले लेती है पहले एक्जाम डेट की घोसना हो चुकी है तो आप लोग को Form डालते हैं तो यह इस शुरू कर देनी है Admit Card available before exam Admit Card exam से कुछ दिन पहले एबलेबल हो जाएगा अब चलिए देखते है Application fee क्या हने वाला है General OBC का 1000 रुप्या होने वाला है 1000 SCOEWS का 800 रुप्याद EWS में General OBC अगर EWS बन भाए होंगे तो उनके लिए फायदा की बाद है 200 रुप्याद माफ हो जाएंगी SCOEWS के 800 का payment mode आप लोग कर सकते है Pay the exam fee Throne Line, debit card, credit card, net banking, fee mode किसी भी mode से आप fee payment कर सकते है अब चलिए देखते है Requirement क्या है, age limit क्या है, payment क्या होगी कितने post हैं सब इस जोई बार में Minimum age कम से कम यह जिसमें चाहिए आप हो 18 years होनी चाहिए Maximum age 25 years होनी चाहिए ज्यादा से ज्यादा 25 साल होनी चाहिए मतलब कि 25 साल और सबसे कम minimum 18 साल 18 साल से कम उमर के लड़के यह लोग form नहीं डाल सकते है चलिए Age relaxation extra as per chandigat police requirement Age relaxation अगर होती है तो वो chandigat police के अधीन होगी लेकिन form डालने के टाम 18 और 25 के बीच के लोग ही form डालेंगे चलिए अब देखते हैं post की name क्या रहने वाली है chandigat executive IT 1444 post है अब इसमें कौन लोग form फिल अब कर सकते हैं bachelor master degree in computer science और bachelor या master degree computer science में होनी चाहिए electronic में होनी चाहिए instrumentation में होनी चाहिए communication इस समय से और और करके दिया गया किसी चीज में information technology में आप लोग bachelor degree होनी चाहिए metraconics में computer में application data science में और allied fields more elevated details or reader notification notification rate करने के कोई जोगे नहीं इतनी ही criteria इसमें से कोई भी चीज में आपको bachelor degree मतलब कि graduation ब.A. pass होना चाहिए वो लग form डाल सकते हैं अब किस चीज में कितनी पोस्ट है वो में बता देता हूँ चलिए चंडिकर police executive category wise vacancy detail general के लिए उसमें 65 144 पोस्ट है general के लिए 65 पोस्ट है EWS के लिए 13 पोस्ट है general वाले एक पास अगर EWS certificate है वो 13 पोस्ट भी इसमें add बजाएगा EWS के लिए 39 seat है SC के पास 27 SC के पास ST इसमें form नहीं डाल सकते हैं N A ST के लिए इसमें form नहीं डाल सकते हैं SC तक डाल सकते हैं सभी को जोर के total 144 पोस्ट होता है चलिए अब देखते हैं form कैसे apply होगा link मैं आप लोग को description में देदूँगा आपके सामने मैं link तक क्लिक कर रहा हूँ देखते हैं form खुल रहा है चलिए तब तक के लिए like, share, subscribe कर दीजिए अगर अच्छा लगए तो दोस्तों के साथ share कीजिएगा बेल आइकन दबा दीजिएगा आपके मज़ाई भी कोई भी वैकेंसी का अपडेट सुन तो आप तक सबसे पहले पहुँचा है first impression में आप लोग check कर सकते हैं form fill up कर सकते हैं चलिए link open हो रही है आधी open हो चुकी है देखिए आप लोग के सामने page खुल चुका है चंडीगेट पुलिस दिपार्टमेंट requirement of constable executive IT चलिए इसमें registration जबकि 23 तारी को ये form आ चुका है click here to procedure click here to procedure for submission of online application जो लोग form डाल चुके हैं मतलब कि registration का चुके हैं और भी upload नहीं की है document या फिर fee payment नहीं की है ताकि उनका seat registered हो जाए चलिए देखते हैं जो लोग registration कर चुके हैं वो register click करेंगे अपना application number और password डालेंगे उनका खुल जाएगा और नए लोगों के लिए नए लोगों के लिए registration पर क्टी करेंगे उनको registration करना हो उसके बाद कुलेगा लोग इन जो है वो पुराने लोगों के लिए जो रोग registration कर चुके हैं पहले कलत बोल चुका था अभी पुराने लोगों के लिए लोग इन करना है और नए लोगों के लिए पहले registration करना है registration जब करेंगे तो आपके पास आपके mail पे आपके number पे OTP आएगा application ID, password, सभी चीज मैसेज कर दिया जब उसके अप लोग इन कर कि अपना documents upload कर सकते हैं fee payment कर सकते हैं चलिए registration का page में आप लोग के सामने open कर रहा हूँ registration के पहने click कर दिया है चलिए form open हो रहा है मैं registration का दिखा देता हूँ क्या कर डालनी है सबसे पहले आप लोग को date of birth डालनी है email ID डालनी है confirm email ID mobile number उसके बाद देखते हैं send and submit OTP उसके आप submit and send OTP की जाएगा वो OTP का number नीचे डालनी है उसके आद आपका registration हो जाएगा जब OTP जाएगा registration हो जाएगा तो आपके mobile पे application number और password message कर दिया जाएगा उससे आप लोग को login कर लेनी है और login कर लेनी है उसके बाद आप लोग को documents upload करनी है fee payment करनी है और बाकी चीज़ों तो हो चुके है और मैं link description में डाल देता हूँ जब आप लोग सभी चीज़ डालके submit and send .tp पे जाएगे तो आप लोग का form fill up हो जाएगा चलिए तब तक के लिए धन्यवाद मैं link description में डाल देता हूँ आप लोग form fill up कर लेजिए thank you, thank you from vacancy बाला